हलो वेलकम बाग वेयर स्पिरिट के ठीक बाद यारी जब ब्लीडिंग रुकती है या रुकने वाली होती है अगर उन दिनों में फिजिकल कॉंटेक्ट किया जाये तो प्रिगनेंसी होगी या नहीं बहुत सारे लोगों का कुश्चन होता है और ये दोनों तरीके के लोगों के लिए बहुत इंपोर्टन है जो लोग प्रिगनेंसी चाहते है या फिर जो कपल्स प्रिगनेंसी नहीं चाहते है उन दोनों ही कपल्स के लिए बहुत इंपोर्टन है वेल इसके बारे में हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए है आप एक बार हमारी playlist को जरूर चेक आउट करें because उसमें आपके different different questions रहते हैं उनके वहाँ पर reply है बागी के बारे में हम next वीडियो में बात करेंगे एक वीडियो में एक ही topic पर बात करेंगे जिससे की आपका concept clear रहे और आप अच्छे से इसको समझ पाए तो चलिए इसको समझ लेते हैं तो couples यहाँ पर ध्यान दे यह menstruation का हमने पहला दिन लिया है पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन mostly लोगों को तीन दिन mensis होता है या फिर किसी-किसी में चार दिन होता है तो अगर यह चार दिन होता है या एक दिन आगे बढ़ता है या नहीं बढ़ता है वो आप add or remove कर लिजेगा उसके ठीक बात अगर physical contact इन दिनों में होता है या अगर यह पिरिड यहां तक हुआ तो चौते, पाँच में छेडे, साथ में आठवी दिन तक यह दिन आपके safe day है इनमें pregnancy नहीं होती है ठीक है आपको ध्यान रखना है कि ठीक बात अगर यह 4 दिन है इनमें आपने contact किया है तो pregnancy नहीं होगी अब इसमें एक बात ध्यान देने की ज़रूँ होता है कि अगर आपको pregnancy चाहिए तो फिर आपको हमारे दूसरे वीडियो देखने है जिनमें की हमने unsafe day जो बता है उसमें आपको contact करना है वैल अगर आपकी पतनी का जो पूरा चक्र है यानि पहले दिन जो पहला दिन यह है period का जो next period आता है तो उस वो चक्र कहलाता है अगर वो 22 दिन का है तो फिर आपके लिए ये 7 दिन तक ही फिर safe है ठीक है तो आपको ये 3 दिन मान के चलना है या अगर 3 दिन period हुआ तो 4 दिन period हुआ तो 5 में 6 दिन आप contact कर सकते हैं और ये आपके लिए safe दिन हैं इनमें pregnancy नहीं होती अगर पतनी का period आपकी 28 दिन का है तो फिर आप ये दिन भी जोड सकते हैं या फिर नमा दिन भी जोड सकते हैं तो वो भी contact उसमें 9 दिन तक भी contact कर सकते हैं आपको pregnancy नहीं होगी मुझे बीर इससे आपको clear समझा के होगा और फिर भी कोई doubt है तो आप playlist को पर जरूर देखें उसमें जो safe और unsafe day का option है उसमें जाकर आप बहुत अच्छे से detail में उसको समझ सकते हैं यहां पर हमने short में इसलिए बताया है क्योंकि बहुत सरे लोगों का यही एक question है well दूसरे topic को हम next video में cover करेंगे till then keep smiling see you in next video